बदल गई है बिंदियारानी, बदल गए है उसके तेवर, बदली है उसकी वेश भूशा, बदल है उसका अंदाज, बेगु सराई की कहानी में 20 साल के लीप के बाद बिंदियारानी बन गई है बाहु बली, हाथों में हंटर लिए, गुरूर से भरी चाल है उसकी, आखों में काजल, माथे पर बिंदी और चांदी की नथनिया सजाए, ये बिंदियारानी का नया अवतार है, सीधे पल्लू की सूती साड़ी पहने, बिंदिया कलायों में रुदराक्ष की माला डाले है, और उसकी जुबान तो पहले से भी ज्यादा तेज है बात बात पर थपड़ लगाना तो आम बात है, बैठने का अंदाज देखकर ही आपको उसकी दबंगई का हैसास होने लगता है, वैसे 20 साल बात भी एक बात जो नहीं बदली है, वो है उसकी खूबसूरती, ठाकूर की नियत तो बिंदिया को देखकर ऐसे ही खराब नहीं हुई थी, 20 साल पहले, हाँ, अभी लीप लिया है, 20 साल में लोगों में फरका जाता है, आप अपने आपको भी अगर 20 साल आगे देखेंगी, तो आप अलगी होंगी, और अगर अगर अपने आपको 20 साल पहले देखेंगी, तो भी आप अलग थी, तो आता है, वैसे कुछ खास चेंज़ नहीं हुएं, साडी पहना है, मैंने कॉटन की साडी पहनने लगी हूँ, और ये बिहार का बड़ा बुजर्गों वाला स्टाइल है, इंफाक्ट बिहार में या या यूटी और बिहार में लोग सीधे पल्ले की साडी पहनती है, तो बिंदिया वैसी भी थोड़ी सी स्ट्रॉंग थी, अब थोड़ी और स्ट्रॉंग हो गई किसका अजेंडा है कि I hate ladies और ladies घर में नहीं आनी चाहिएं and all that, because of that, she hate ladies, तो उसके लिए भी उसका attitude ladies की प्रती बहुत ज्यादा बदल गया है बदले तेवर और कलेवर में ये बिंदिया कितनो की नीन दोड़ाएगी और नए कलाकारों के संग बेगू सराय सीरियल दर्शकों को कितना लुपा पाता है, ये जल्द ही पता चल जाएगा मुंबई से वंदना शुकला के साथ, ABP News Report